हेलो दोस्तों आपका स्वाव गया थे मेरे नए चैनल कैप्टन क्राको में इस चैनल में आपको तीन चेज़े सिखाऊंगा एविएशन, एविएशन, इनजर्स अविएशन तो इस पहले वीडियो में आपको एक जट लाइनर के बेसिक चैनल के बार में इंत्रिवे निचे़ करूँगा हम अभी इटली के रोम एयरपोर्ट पर हैं और हम एक्टिव रन्वे 3-4 पर खड़े हैं यह एरपोर्ट के रन्वे का नंबर लिखा है यहाँ पर और यह हमारा रहा है ब्रेटिश एयरवेज का 737-800 एयरक्राफ्ट यह गेट लाइनर है जो शॉर्ट वालिंग के लिए इस्क करा देते हैं आपको पता ही होगा कि यह सामने जोइस्टिक दिख रही है इसको प्लेइन को लेफ्ट राइट अब डाउन करने के लिए इसमाल करते हैं इसको कंड्रोल कंड्रोलर बोलते हैं इसके अलावा आपको सामने बहुत सारी स्क्रीन दिख रही होंगी इन स्क्रीन क अभी बहुत सारा काम होता है जैसे कि यह PFDF primary flight display इसमें आपको बता दूँ यह blue जो आपको दिख रहा और यह brown पाट दिख रहा है यह आपको बताता है कि आपका जो nose point है आपका plane जमीन से level पर है या फिर उसकी nose नीचे जा रही या फिर उपर जा रही है यह आपको बीच में यह dot दिख रहे है यह plane की nose को indicate करते है अभी हम देख सकते हैं कि जो left और right जो black dash बने हैं यह plane के wings को indicate करते हैं और जो 10 10 लिखा यह degrees है मतलब 10 degree elevation उपर की तरफ या 10 degree elevation depression नीचे की तरफ तो अभी हमारा plane level पर है क्योंकि हम देख सकते हैं पहला दूसरा और यह note तीनो level पर है जमीन से यह left side में आप देख सकते हैं कि यह triple zero लिखा यह अभी plane की speed को indicate करता है plane की speed km यह फिर miles में नहीं नापी जाती है इसको notch में नापा जाता है यह अलाग ए quantity and nautical miles इसके बार मैं आपको बता दूँगा वाद में और यह हमारा जमीन से elevation बता रहा है feet में तो अभी जिस airport पर हम यह dash आपको blink करने लगता है इस समझ आता है कि जब plan land कर रहा है तो जमीन किते पास आ गई है यह तो इस पूरे को बोलतना है PFD और यह आपको छोटा सा वह protractor टाइप दिख रहा है यह आपको heading बताता है radar की इसके लिए अलग से भी आपको समझा दूँगा है हाँ तो यह दूसरा वाला है heading indicator यह आप देख सकते हैं आप जब autopilot यूज करेंगे आपको जिस heading में जाना है जैसे आपको ATC कहता है कि 10 degree की तरह 10 degree heading पर fly करिये तो आप अपने autopilot से इसे लगा सकते हैं फिलाल मैं इस white dot से आपको बता देता हूं कि हमारा plane अभी 341 degree radar axis पर ख हमें east west north south तो समाझ आता है तो फिर accurate direction के लिए हम इस degrees का इस्तमाल करते हैं और heading indicator के लावा यह engine controls है तीस बाकी अभी यह जो आप 24 24 24 लिखा है यह engine के rpm को बता रहा है मतलब अभी engine 24% throttle पर काम कर रहा है हम idling है इनकी इनसे कम करेंगे तो engine close हो जाते हैं और जब हम take off के लिए engine की speed बढ़ाते हैं engine का rpm बढ़ाते हैं तो यह levels उपर जले आते हैं और 101% तक चले आते हैं जब engine को full power मिलता है और इससे red lights indicate करते है नीचे AGT बता रहा है rpm per minute अभी engine कितना stress पैदा कर रहा है यह oil pressure, oil temperature यह तो engineering काम आता है जब take off के लिए calculations की जाती है पेलोड को देखते plane के पैए होते हैं उन्हों उपर की तरफ ले लिया जाता है तो इस landing gear lever इसे बोलता है इसको आप उपर करते हैं तो plane के पैए होते हैं वो अंदर चले आते हैं landing gear जहम जिसे बोलता है language में, aviation language में और बाकी आप यह देख रहे हैं यह पूरा engine control center है इसमें आपको यह throttle दिखे मैं इसे आपको clearly दिखा देता हूं दूसरे views से तो यह देखिए मैं अभी यह cockpit का भी हटा देता हूं तो आप यह देखिए बस यह दोनों आप जो देख रहे हैं यह है इसमें throttle controls जब आप इन्हें बढ़ाते हैं जैसे कि आगे बढ़ाए जाता है या आप देखते हों कि pilot इन्हें push करता है तो engine का RPM बढ़ने लगता है वह जादो thrust पैदा करता है takeoff के लिए जब takeoff होता है तो इन्हें पूरे आगे तक बढ़ा दिया जाता है जैसे कि यह पूर 101% throttle काम करेगा plane का thrust बहुत तेज हो जाता है और इस left side में flap है flap wings की extensions को बोले जाता है जब plane की speed बहुत कम होती है तो उसे stall करने से बचाने के लिए flaps को extend कर दिया जाता है ताकि कम speed में भी plane गिरेना और वो stable maintain रहे यह landing या takeoff में इसमाल किया जाता है mainly in flight में जब cruise level हो तो इन् अची खासी होती है और यह left side में आप देख रहा है एक और इसे बोलता है speed brake अब हवा में पईये तो काम करते नहीं है तो फिर हवा में speed कम करने के लिए wings के उपर extensions लगा दियाता है कि wings के थोड़े metallic plates होती है वो उपर की तरफ आ जाती है तो वो air से retard होकर plane को retardation करती है जैस मैं खोल दूँगा अभी जो आपने speed brake देखा है तो अगर मैं इसे अभी full पे लगा देता हूं तो आप देख सकेंगे हाँ मैंने full पे लगा दिया अब मैं जैसे video start करता हूं वापस यह देख रहे हैं आप विंक्स के प्लेट उपर आ गई है यह से लड़कर retardation पैदा करती है जो plane को flight में जो हवा में होता है उसकी speed कम करने में help करती है अभी take off के लिए इनका कता ही दर्वत नहीं इसलिए मैं वापत बंद कर देता हूं इन्हें बाकी यह बता देता हूं य इसके लावा Airbus, Doglass जैसे बहुत सारी कंपनिया होती है जो jetliners बनाती है अभी trending में तो Boeing और Airbus के plane सोड़ते हैं और में बता देता हूं यह जी जी डियो जी एच लिखा है यह plane की flight number इंडिकेट करता है ब्रिटिश एर्वेस का aircraft है और यह दियन लाइनिंग यह रेस में आप यह देखता है सकता है altitude लिखा है heading लिखा है यह सब जब autopilot on किया जाता है जब plane को cruise mode पे लाए आता है या फिर take off के बार और जब automated flight start होती है तो pilot इन पे अपने जो उन्हें order मिलता है अटीसी से कि आपको इतने heading पर उड़ाना है इतने उचाई पर उड़ाना है इतने जैसे मैं button दबाऊंगा autopilot के साथ तो plane अपने आप इस heading पर उड़ने लगेगा और इस altitude पर उड़ने लगेगा बिना हमारी control की उस समय हमारे joystick का कोई काम नी होगा आप इसे छोड़ को देंगे तब भी उसी level पर उड़ाएगा इसके अलावे navigation GPS जो आपको retune करना होता है आ यह होता है plane का GPS इससे आपको देखने green step here runways indicate करती है इससे आप वह waypoint देखता है किस route के थ्रू आपको दिल दी जाना है और इसी को follow करता है किसे navigation गोलता है और यह radio stack है जो आपका autopilot यूज़ करता है DTC से contact करने के लिए इसका तो complex working है इसे हम बाद में देखेंगे तो यह main हो गई है जो take off के लिए requirements होती है मैं आपको बता देता हूँ जब plane को tail off करना होता है runway से पहले heading incline करने आती ताकि जब plane speed पके टेक off के लिए तो plane runway से बाहर नजए इसलिए runway की heading होती plane को भी उसी heading में बराबर आना पड़ता है अभी मैं आपको बाहर का भी आयर करिए बाहर सा देख रहे हैं आपकी जो plane का tail wing है वो एकदम runway के seat में मतलब जब plane आगे बढ़ता है वो दाय माई जाने को की खत्रा नहीं है तो हम यह conclude कर सकते है कि 341 degree है runway heading जब हम take off करेंगे इसी heading पर ओड़ेंगे फिलाल इसके लाब आप यह देखते हैं यह speed brake होता ह मैं जब इस plane को land करना होता है तो उसके लिए इसको आंग कर दिया था जैसे ताकि जैसी plane जमीन के चुछे तो उसके जो wheels होता है landing gear अपने आप brakes apply कर देता है और speed कम कर देता है क्योंकि plane की speed वो जल्दी time में कम करनी पर थे ताकि वो runway के आगे ना जाए तो यह हो गया course maintain तो कि आपको आवाद नहीं आ रही ताकि मेरी आवाद आपको आज है इसके लाव मैं आपको बता दूँ flaps का क्या क्या होता है take-off की time जब हमें take-off करना होता है हमारे छोटा aircraft है तो हम इसको flaps है हम 5 degree पर side करेंगे ताकि जब मुझे पाता है कि जब यह aircraft runway की end तक महुत जाएगा हवा में तो take-off possible new crash का बहुत खतरा होता ऐसे बहुत crash हो चुक है जब की pilot की lap अरवाही से उन्होंने flaps नहीं खोले ते और वह runway के आगे चलाए जाके crash हो गया तो take-off से पहले हमें flaps 5 degree पर side कर देना है जब 5 degree पर side कर देंगे आप